हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग साइंस का चैप्टर 6 life processes आगे कंटिन्यू करेंगे। लास्ट क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था रेस्पिरेशन इन ह्यूमन बींग्स, और उसी वीडियो में आपसे कहा था कि नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे transportation in human beings. Human beings में जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, उस ट्रांसपोर्टेशन में, उस सर्कुलेटरी सिस्टम में, ट्रांसपोर्टेटरी सिस्टम में blood और हार्ट का मेजर और वाइटल इंपॉर्टेंस होता है। तो हम पहले blood के बारे में डिटेल पढ़ेंगे, उसके बाद हार्ट के बारे में पढ़ेंगे, और तब हम लोग कंप्लीट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम डिटेल में पढ़ेंगे। तो आज की क्लास में हम लोग अपने आप को blood के इंफॉर्मेशन तक रखेंगे। तो आइए आज की क्लास की हम लोग शुरुआत करते हैं blood के साथ। सबसे पहले आपके जहन में यह सवाल आता होगा कि blood, रक्त, लहू, खून जिसे कहते हैं, वो आखिर होता क्या है? What is blood? Blood is a fluid connective tissue. आपको क्लास 6 में पढ़ाया था टिश्यूज के बारे में, टिश्यूज क्या होते हैं, टिश्यू के डिफरेंट टाइप्स के बारे में पढ़ाया था। याद होगा आपको, वहां पर मैंने टिश्यू का एक टाइप कनेक्टिव टिश्यू भी पढ़ाया था, और कनेक्टिव टिश्यू के एग्जाम्पल में दो मेजर एग्जाम्पल्स मैंने आपको दिए थे, वो था blood एंड बोन। तो आज उसी blood के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। तो what is blood? Blood is a fluid connective tissue. ये फ्लूइड होता है, इसके अंदर फ्लूइडिटी होती है और यह एक कनेक्टिव टिश्यू होता है। केमिस्ट्री के चैप्टर में जब हम लोग मिक्सचर के डिफरेंट टाइप्स पढ़ रहे थे, वहां भी मैंने आपको पढ़ाया था कि blood एक कोलोइडल सॉल्यूशन होता है। तो blood एक, अगर केमिस्ट्री के टर्म में बात करें तो blood is a colloidal solution found in our body, और अगर हम लोग बायोलॉजिकल टर्म में बात करें तो blood is a fluid connective tissue. अब आपको यह समझ में आ गई बात कि what is blood. अब हमको समझना है कि what are components of blood, यानी कि blood के अंदर होते क्या क्या हैं। Blood consist of two things, दो चीजों से मिलकर के blood बना हुआ है। पहला है एक फ्लूइड मीडियम, एक फ्लूइड मीडियम होता है, और दूसरा चीज है Suspended cells, यानी कि फ्लूइड मीडियम में कुछ सेल्स हैं जो कि सस्पेंडेड रहते हैं, उसमें समाये हुए रहते हैं।
जो फ्लूइड मीडियम है उसे हम कहते हैं प्लाज्मा, blood plasma. और हमारे बॉडी में जितना भी blood है उस पूरे blood के वॉल्यूम का, blood के टोटल वॉल्यूम का 55% जो हिस्सा है वो blood plasma का है, ये फ्लूइड मीडियम का है। और उससे blood plasma में ये Suspended cells सस्पेंडेड रहते हैं, मिले हुए रहते हैं। और Suspended cells का वॉल्यूम हो गया 45%, यानी कि हमारे बॉडी के अंदर, ह्यूमन बॉडी के अंदर टोटल जितना भी blood का वॉल्यूम है उस टोटल blood वॉल्यूम का 55% हिस्सा जो है वो फ्लूइड मीडियम का है, यानी कि blood plasma का है, और रिमेनिंग 45% जो हिस्सा है वो उन Suspended cells का है। तो अब कौन-कौन से Suspended cells होते हैं हमारे blood के अंदर? एक होते हैं RBCs, यानी कि रेड ब्लड कॉर्पसल्स या फिर रेड ब्लड सेल्स। दूसरे हैं WBCs, व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स और व्हाइट ब्लड सेल्स, और तीसरे हैं PLATELETS। अब ये जो Suspended cells हैं इसी प्लाज्मा में सस्पेंडेड रहते हैं और पूरा मिल करके ये एक blood बनता है, blood बनता है। और blood के अंदर फ्लूइडिटी होती है और blood क्या करता है हमारे बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स को, या यूँ कहें कि बॉडी के ईच एंड एवरी सेल को आपस में कनेक्ट करने का काम करता है। इसीलिए चूँकि इसके अंदर फ्लूइडिटी होती है blood के अंदर, इसलिए हमने इसको कहा ये फ्लूइड है। और ये बॉडी के almost each and every cell को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कनेक्ट करता है, इसीलिए इसको हम कनेक्टिव कहते हैं। और blood एक टिश्यू है। आपको बताया होगा, पढ़ाया हमने कि what is tissue. Tissue is a group of similar kinds of cells having similar functions and similar structures. तो यहाँ पर ये इतने तरह के सेल्स जिनका ऑलमोस्ट फंक्शन और स्ट्रक्चर एक जैसा है, उन सेल्स से मिलकर बना उनका एक कलेक्शन है, इसीलिए blood एक टिश्यू भी है। और वो बॉडी के डिफरेंट सेल्स को almost each and every cell को कनेक्ट करने का काम करते हैं, इसलिए वो कनेक्टिव टिश्यू है। और उसके अंदर फ्लूइडिटी है, वो फ्लो करते रहता है non stop, 24 hours a day and 365 days a year, non-stop without any breakage, blood throughout the body flow करता ही रहता है, सर्कुलेट करता ही रहता है। इसके अंदर फ्लूइडिटी होती है, इसलिए फ्लूइड हो गया। तो सारी चीजों को जब हम एक साथ मिला दिए तो वही blood का डेफिनेशन बन जाता है कि blood is a fluid connective tissue.
देन components of blood आपको समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं कि Carrier of blood क्या है, blood को ढोने वाला कौन है। मान लीजिए आप वाटर सप्लाई करते हैं कहीं भी, वाटर सप्लाई करने के लिए आपको मीडियम चाहिए जिस मीडियम से हो करके वाटर फ्लो करेगा, क्या वो रिवर हो, कैनाल हो या फिर पाइपलाइंस हो। तो सिमिलर है बॉडी के अंदर blood को one part of the body to another part flow करवाने के लिए कोई तो ऐसा एक मीडियम चाहिए, कोई तो चैनल चाहिए। तो वो जो फ्लो, blood को फ्लो देने वाले जो चैनल्स हैं वो दरअसल मस्कुलर पाइप्स हैं। क्या है? Muscular pipes. उन मस्कुलर पाइप्स को हम blood vessels के नाम से जानते हैं। यानी कि blood के कैरियर हो गए blood vessels. ये blood vessels डिफरेंट काइंड्स के हैं, जिसमें से एक होते arteries. Arteries ऐसे blood vessels होते हैं जिनके वाल्स थिक होते हैं। इनके वाल्स थिक और स्ट्रॉन्ग इसलिए होते हैं क्योंकि इनके थ्रू होकर के ऑक्सीजनेटेड blood, यानी कि वो blood जिसके अंदर ऑक्सीजन होता है वो फ्लो करता है from heart to rest of the body. Heart से लेकर के रेस्ट ऑफ द बॉडी तक blood फ्लो करता है और वो blood ऑक्सीजनेटेड होता है। और चूंकि हार्ट जो है blood को पंप करता है प्रेशर के साथ, वो हाई प्रेशर में blood होता है, blood के पास ज्यादा प्रेशर होता है, इसीलिए arteries जो होती हैं वो थिक वॉल वाली और स्ट्रांग वॉल वाली blood vessels होती हैं। नेक्स्ट veins. Veins वो blood vessels होते हैं जिनकी जो वाल्स होती है उतनी स्ट्रांग और उतनी थिक नहीं होती जितने की arteries की होती है। In compare to arteries, veins के वाल्स कंपेरेटिवली थिनर्स होते हैं एंड वीकर होते हैं, क्योंकि veins से जो blood फ्लो करता है वो डीऑक्सीजनेटेड blood होता है, या यूं कहें कि वो कार्बोनेटेड blood होता है, यानी कि वो blood जिसके अंदर ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजन कहीं रेस्पिरेशन में खर्च हो गया है, और बट रेस्पिरेशन के दौरान जो बाई प्रोडक्ट के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड बना था, नाइट्रोजनस वेस्ट जो बना था, वो नाइट्रोजनस वेस्ट, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह वो उस blood में मिक्स्ड है, उस blood को कैरी करता है, तो उस blood में अब प्रेशर नहीं रहता, यानी कि प्रेशर रहता है उतना प्रेशर नहीं होता जितना कि ऑक्सीजनेटेड blood के पास प्रेशर था, लो प्रेशर पर blood होता है, इसीलिए इन blood vessels के रप्चर होने के चांसेस न के बराबर होते हैं। तो नेचर ने हमें veins के रूप में जो blood vessels दिया है वो थिनर वाल्स दिया है। नेक्स्ट Capillaries, ये थिनेस्ट और स्मॉलेस्ट blood vessels होती हैं। इनकी वाल्स बहुत ही थिनेस्ट होती है, बहुत ही पतली होती है, पोरस होती है, मेम्ब्रेन टाइप की होती है, पोरस होती है, मेम्ब्रेन टाइप की होती है और बहुत ही शॉर्ट होते हैं Capillaries. ये Capillaries जहां पर दो blood vessels हो इधर से भी arteries है, इधर से भी arteries है, इन दोनों को कनेक्ट करने के लिए ये Capillaries आते हैं। जैसे आपने आपके घर में अगर पाइप की फिटिंग हुई होगी, प्लम्बर ने क्या किया होगा, इधर से एक पानी का पाइप है, इधर से एक पानी का पाइप है, दोनों पाइप को कनेक्ट करने के बीच में एक सॉकेट लगाता है। लाइकवाइज हमारे बॉडी के अंदर भी इधर से एक आर्टरी है, इधर से एक आर्टरी है और बीच में कोई सेल है या कोई और ऑर्गन है। अब इन दोनों को कनेक्ट करना है तो दोनों को कनेक्ट करना वही सॉकेट के रूप में ये Capillaries आई हुई है। सिमिलरली हो सकता है इधर से भी वेन हो, इधर से भी वेन हो और दोनों को कनेक्ट करने के लिए एक बार फिर से एक सॉकेट की जरूरत हो, उस सॉकेट की जगह यही Capillaries आएंगी। हो सकता है इधर से arteries हो, इधर से वेन हो और फिर दोनों को कनेक्ट करने के लिए यहां पर हमको Capillaries की जरूरत पड़े। यानी कि Capillaries हमारे बॉडी के उस पार्ट पर पाई जाती है, उन सभी पार्ट्स में पाई जाती है जहां पर कुछ मटेरियल्स का एक्सचेंज होता हो। यानी कि कुछ ऐसे मटेरियल्स हैं जिनको blood में से निकल करके बाहर जाना है किसी सेल में या टिश्यू में या किसी ऑर्गन में, और कुछ मटेरियल्स को उन सेल्स या टिश्यू या ऑर्गन में से निकल करके blood में आना है। और ये प्रोसेस जो होगा ये उसी मीडियम से हो सकता है जो पोरस हो, मेम्ब्रेनस हो। तो कैपिलरी जो होती है वो पोरस होती है, मेम्ब्रेनस होती है, उनकी वाल्स वेरी थिन होती है, है ना। तो इसीलिए उनके वाल्स के थ्रू ये एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स हो जाता है। जैसे ऐसे Capillaries की जरूरत हमको पड़ती है in each and every cell, her cell में Capillaries की जरूरत होती है क्योंकि एक तरफ से arteries सेल को ज्वाइन करते हो, दूसरी तरफ से veins निकलती है। arteries सेल के अंदर ऑक्सीजनेटेड blood डालती है और वहां से यानी कि जब, अ, arteries सेल में पहुंचती हैं तो वहां से ऑक्सीजनेटेड blood गया हुआ रहता है, उस ऑक्सीजनेटेड blood में से ऑक्सीजन और डाइजेस्टिव फूड जूसेस सेल में जाते हैं और सेल के अंदर जो रेस्पिरेशन प्रोसेस हुआ और रेस्पिरेशन प्रोसेस के दौरान water, nitrogenous waste, carbon dioxide release हुआ है बाई प्रोडक्ट के रूप में। उन नाइट्रोजनस वेस्ट, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को एक बार फिर से blood में मिक्स होना है तो उसी पोरस और मेम्ब्रेन्स Capillaries के वाल्स के थ्रू ये blood में आकर के मिक्स होते हैं। यानी कि यहां पर ये एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स हो रहा है। क्या क्या एक्सचेंज हो रहा है? blood से सेल में क्या क्या जा रहा है? ऑक्सीजन और डाइजेस्टेड फूड जूसेस। सेल में से blood के अंदर क्या आ रहा है? Nitrogenous waste dissolved in water and carbon dioxide, exchange of material हुआ। ठीक इसी तरह किडनीज में एक्सचेंज ऑफ मटेरियल होता है। किडनीज में क्या होता है? blood जो अपने साथ nitrogenous waste dissolved in water लेके गया है उसको वहां पर फिल्टर होना है, तो Capillaries के जो मेम्ब्रेन्स और पोरस वाल्स है उसी के थ्रू वहां पर वो एक्सचेंज हो जाता है, यानी कि वो निकल के बाहर हो जाते हैं। हालांकि किडनी में से कुछ भी निकल करके blood में मिक्स नहीं होता, blood में से सिर्फ किडनीज में जाता है।
सिमिलरली Capillaries की जरूरत होती है लंग्स में। लंग्स में क्या होना है, एक बार फिर लंग्स के अंदर एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स होना है। क्या होना है एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स? blood के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है जो बाय प्रोडक्ट मिक्स हुआ था हर सेल में, है ना। तो हर सेल में रेस्पिरेशन के दौरान जो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हुआ था कार्बन डाइऑक्साइड blood में मिक्स हुआ था, उसी कार्बन डाइऑक्साइड को blood लेकर के लंग्स में पहुंचा हुआ है। अब लंग्स में क्या होना है कि blood में से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकलना है और लंग्स में से ऑक्सीजन को blood के अंदर इन होना है, यानी कि डीऑक्सीजनेटेड blood को ऑक्सीजनेटेड होना है। वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज और एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रहा है वहां पर। तो वहां पे चूंकि एक्सचेंज ऑफ मटेरियल हो रहा है तो वहां भी हमको Capillaries की जरूरत है। सिमिलरली बॉडी में और कहीं भी, कहां भी, होल बॉडी के अंदर जहां कहीं भी किसी सेल, किसी टिश्यू या किसी ऑर्गन के साथ एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स अगर करने हैं blood को, तो वहां वहां पर Capillaries की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि Capillaries ही उस पर्पस को फुलफिल कर सकते हैं। Capillaries होती हैं स्मॉलेस्ट साइज में होती है blood vessels, मेम्ब्रेनस होती हैं, पोरस होती हैं और वो भी सेलेक्टिवली होती हैं, यानी कि वांटेड थिंग्स को ही वो इन होने देंगे, अनवांटेड थिंग्स को ही आउट होने देंगे। वांटेड को वो आउट नहीं होने देंगे और अनवांटेड को इन नहीं होने देंगे। तो सिलेक्टिवली परमेबल भी होती हैं। ये Capillaries ऐसी blood vessels होती हैं। बेसिकली जब भी हम blood vessels की बात करते हैं, कहीं भी पढ़ते हैं, तो इन्हीं तीन की चर्चा होती है, arteries, veins और Capillaries के। ये वाइटल और इंपॉर्टेंट blood vessels हमारे बॉडी के अंदर। ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही तीन है, बट ये तीन मेजर, वाइटल और इंपॉर्टेंट है, इसलिए इनकी ही चर्चा सबसे अधिक होती है। पर बाकी जो Capillaries हैं वो भी कोई लिस्ट इंपॉर्टेंस वाली नहीं है। जैसे कि pulmonary Veins, pulmonary Veins वो blood vessels होती हैं जो ऑक्सीजनेटेड blood को लंग्स से हार्ट तक लेकर के आती हैं, और pulmonary arteries ये वो blood vessels होती हैं जो blood को हार्ट से लंग्स तक लेकर जाती हैं। सिमिलरली aorta, aorta वो ब्लड वेसल है, हार्ट से जब blood आउट होता है कहां जाने के लिए, रेस्ट ऑफ बॉडी में जाने के लिए, तो सबसे पहले इसी aorta में आकर के कलेक्ट होता है और फिर से aorta से बहुत सारे arteries निकलती हैं, ओरिजिनेट होती हैं blood को रेस्ट ऑफ बॉडी में लेकर जाने के लिए। सिमिलरली vena cava वो ब्लड वेसल होता है जो हार्ट के उस हिस्से में रहता है जिस हिस्से में रेस्ट ऑफ बॉडी से blood हार्ट के लिए आता है। रेस्ट ऑफ बॉडी से जब blood आता है तो सबसे पहले vena cava में ही आता है और vena cava से फिर वो धीरे-धीरे हार्ट में ट्रांसमिट होता है।
तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि blood के कैरियर हमारे बॉडी में blood vessels है और वो कौन-कौन से blood vessels हैं, वो कहां-कहां पाए जाते हैं और उनका क्या इंपॉर्टेंस है, उनके क्या फंक्शंस हैं, वो क्या-क्या काम हमारे बॉडी के अंदर करते हैं। चलिए अब हम आगे चर्चा करते हैं what are functions of blood. Blood के क्या-क्या फंक्शंस है, blood हमारे बॉडी के अंदर क्या काम करता है। तो चूंकि blood अकेला कोई एक सेल तो है नहीं, blood क्या है, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, और टिश्यू है तो कलेक्शन ऑफ सेल्स है। किन किन सेल्स से मिलकर बना है वो आपने देखा, blood plasma, RBCs, WBCs और PLATELETS. तो जाहिर सी बात है ये सभी सेल्स अपना कुछ ना कुछ रोल प्ले करते होंगे, कुछ ना कुछ इनका फंक्शन होगा, इन सबका फंक्शन ही तो मिलकर के blood का फंक्शन कहलाएगा। तो हम सीधा सीधा blood का फंक्शन नहीं करके हम इन सबका भी फंक्शन वन बाय वन देख लेते हैं, blood का फंक्शन अपने आप कवर हो जाएगा। तो blood के फंक्शन हम सबसे पहले देखते हैं RBC, रेड blood सेल्स या फिर red blood corpuscles. Red blood corpuscles का कलर यानी कि RBC जो है इनका कलर रेड होता है और RBC के कलर के कारण ही पूरे blood का कलर रेड हो जाता है। RBC के अंदर एक प्रोटीन होता है जिस प्रोटीन को हम लोग हेमोग्लोबिन के नाम से जानते हैं, और हेमोग्लोबिन ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करता है। ऑक्सीजन का एब्जॉर्प्शन हेमोग्लोबिन ही करता है, यानी कि हेमोग्लोबिन ही हमारे बॉडी में ऑक्सीजन को रेस्पिरेशन के लिए कैरी करता है और वो लंग्स से ऑक्सीजन को लेकर के बॉडी के एक एक सेल तक, to each and every cell तक पहुंचाता है जहां रेस्पिरेशन होता है। कौन? हेमोग्लोबिन। और हेमोग्लोबिन क्या है? एक प्रोटीन है। किसमें पाया जाता है? RBC में पाया जाता है। तो इस तरह से RBC क्या करता है? ट्रांसपोर्ट ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करता है लंग्स से लेकर के to each and every cell of the body. Similarly जब ईच एंड एवरी सेल में रेस्पिरेशन प्रोसेस होता है तो रेस्पिरेशन प्रोसेस के दौरान एनर्जी तो रिलीज होती ही है, एनर्जी के साथ साथ कुछ बाई प्रोडक्ट्स भी रिलीज होते हैं, जिन बाई प्रोडक्ट्स में वाटर होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है और नाइट्रोजनियस वेस्ट होते हैं। तो वहां पर जो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हुआ बाई प्रोडक्ट के रूप में सेल के अंदर रेस्पिरेशन प्रोसेस के दौरान, उस कार्बन डाइऑक्साइड को भी ये RBC ही एब्जॉर्ब करता है अपने अंदर, और RBC फिर उस कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी के ईच एंड एवरी सेल से लेकर के लंग्स तक पहुंचाता है, जहां लंग्स उसको blood में से निकाल करके एक्सहेल आउट करता है, है ना, थ्रू नोज हम एक्सहेल आउट कर देते हैं, सांस में बाहर छोड़ देते हैं उस कार्बन डाइऑक्साइड को। तो इस तरह से RBC क्या काम किया? दो काम किया। कौन कौन से? पहला काम ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट किया lungs to each and every cell of the body, और दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड ट्रांसपोर्ट किया from each and every cell of the body to lungs.
नेक्स्ट, हमारा blood का दूसरा जो हिस्सा था वो तो WBC, व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स या फिर व्हाइट ब्लड सेल्स। ये WBC क्या करते हैं, हमारे बॉडी के अंदर कोई भी फॉरेन मटेरियल पहुंच गया, any kind of foreign material, bacteria, virus, fungi, protozoa, anything else, या कोई poison, whatever it may be, anything, कोई भी एक फॉरेन मटेरियल, कोई भी इंफेक्शन बॉडी के अंदर पहुंची हुई है तो उसके साथ फाइट करने का काम ये WBC करता है। यानी कि WBC क्या है, हमारे बॉडी के अंदर का मिलिट्री फोर्स है, या ब्लैक कैट कमांडोज कह सकते हैं, है ना। ये ब्लैक कैट कमांडोज जो, ए, पूरी जो हमारी आर्मी, नेवी, एयरफोर्स सब में सब ज्यादा जो डेंजरस कमांडोज है, शायद उन्हीं को ब्लैक कैट कमांडोज कहते हैं, ब्लैक कैट कमांडोज। उनसे भी ज्यादा डेंजरस ये WBC है हमारे बॉडी के अंदर। हमारे बॉडी के अंदर की पूरी फौज है, वही आर्मी है, वही नेवी है, वही एयरफोर्स है, वही सब कुछ है, पूरा डिफेंस डिफेंस पावर है जो किसी भी फॉरेन मटेरियल से फाइट करते हैं। जो फॉरेन मटेरियल, जो अनवांटेड मटेरियल हमारे बॉडी के अंदर इन कर गई है, कोई इंफेक्शन हो गया है, उससे लड़ने का काम, उसको किल करने का काम या उसको बॉडी से धक्का देकर निकाल बाहर करने का काम अगर कोई करता बॉडी के अंदर तो वो है WBC। नेक्स्ट, PLATELETS. PLATELETS क्या करते हैं, form clots and stop bleeding. जब हमारे बॉडी के अंदर कहीं भी कुछ कट हो जाती है तो वहां से ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, खून निकलना शुरू हो जाता है, blood निकलना शुरू हो जाता है। उस blood के अंदर जो ये PLATELETS हैं, ये PLATELETS क्या करते हैं, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके तुरंत वहां पर क्लॉट हो जाते हैं। यानी कि कहीं कट हुआ, blood बाहर निकला, बाहर निकलते एटमॉस्फेरिक एयर से उसकी मुलाकात होगी, एटमॉस्फेरिक एयर में ऑक्सीजन है, उस ऑक्सीजन के साथ ये झट रिएक्ट करके क्या हो जाएगा, blood क्लॉट हो जाएगा, यानी कि वहां पर जम जाएगा। जब blood क्लॉट हो जाएगा, जम जाएगा, तो वो जहां कटा था, जहां होल बन गया था, छेद बन गया था, पोर बन गया था, जिसके थ्रू होकर ब्लीडिंग हो रही थी, यानी कि खून बाहर निकल रहा था, वो छेद, वो होल, वो पोर, वो कट बंद हो गया, सील हो गया, जिसके कारण अब फर्दर blood निकलना बंद हो गया। अगर ये blood क्लॉटिंग नहीं होगी तो बॉडी का पूरा का पूरा blood धीरे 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 गिर जाएगा, और अगर गिर जाएगा, बॉडी के अंदर blood ही नहीं रहेगा, तो फिर आदमी भी नहीं रहेगा। कहां चला जाएगा आदमी? डेथ। एनीहाउ, तो नेचर ने उस डेथ से प्रोटेक्शन के लिए हमको हमारे blood के अंदर ये PLATELETS दे दिए हैं। ओके, देन प्लाज्मा। ये सारे सेल्स कहां सस्पेंडेड थे? blood plasma में। तो जाहिर सी बात है उस प्लाज्मा का भी कोई रोल होगा।
सबसे पहले तो प्लाज्मा का यही रोल बनता है कि वो अपने अंदर RBC, WBC और PLATELETS को सस्पेंडेड करके रखता है, अपने अंदर मिला के रखता है। और चूंकि वो फ्लूइड मीडियम है, वो फ्लो करता है, तो अपने साथ साथ RBC, WBC और PLATELETS को भी फ्लो करवाता है थोड़ा तो बॉडी, थोड़ा तो बॉडी वो सर्कुलेट करवाता है। ये सबसे बड़ा काम तो उसका यही है, सबसे बड़ा फंक्शन। उसके अलावा और क्या फंक्शन है? और फंक्शन है ट्रांसपोर्ट न्यूट्रिएंट्स, यानी कि जो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में फूड का जो फाइनल डाइजेशन होता है, जिस फाइनल डाइजेशन के दौरान कार्बोहाइड्रेट्स ग्लूकोज में, फैट्स फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल में, प्रोटीन एमिनो एसिड्स में कन्वर्ट होता है ना कि फूड का जो फाइनल डाइजेशन होता है, फाइनल डाइजेशन के बाद जो डाइजेस्टिव फूड जूसेस बनते हैं, उन डाइजेस्टिव फूड जूसेस को बॉडी के ईच एंड एवरी सेल तक पहुंचाना होता है, क्योंकि बॉडी के ईच एंड एवरी सेल के अंदर जाकर के ही उनका रेस्पिरेशन होगा। पहला रेस्पिरेशन आपको याद है मैंने पढ़ाया था, वो होता है हर सेल के साइटोप्लाज्म में। जहां पर एग्जांपल ग्रुप में आपको पढ़ाया था कि बॉडी के साइटोप्लाज्म में जब रेस्पिरेशन होता है तो ग्लूकोज रेस्पिरेशन के बाद वहां पर टू पायरुवेट्स में कन्वर्ट होता है, यानी कि ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल पायरुवेट के दो मॉलिक्यूल में कन्वर्ट होते हैं। ग्लूकोज से सिक्स यानी कि सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल होता है, तो वही पायरुवेट थ्री कार्बन मॉलिक्यूल होता है। तो वन ग्लूकोज का मॉलिक्यूल पायरुवेट के टू मॉलिक्यूल्स वहां पर बनाते हैं रेस्पिरेशन, और साथ में एनर्जी रिलीज होती है सेल के साइटोप्लाज्म में। उसके बाद तो, अ, रेस्पिरेशन माइटोकॉन्ड्रिया में भी होता है, जहां पर high amount of energy release होती है और वहीं पर कार्बन डाइऑक्साइड और अदर चीजें, अ, रिलीज होती है और साथ साथ एनर्जी भी पैदा होती है, वो मैंने आपको पढ़ाया था। तो यहां मुझे फिलहाल यही कहना है कि उस रेस्पिरेशन प्रोसेस के लिए डाइजेस्टिव फूड जूसेस की जो जरूरत है, उन डाइजेस्टिव फूड जूसेस को यानी कि न्यूट्रिएंट्स को स्मॉल इंटेस्टाइन से बॉडी के ईच एंड एवरी सेल तक पहुंचाने का काम किसने किया? Blood plasma ने किया। It transports nutrients. Next, plasma क्या करता है? Blood plasma transports hormones. ये हार्मोन्स को भी बॉडी के वन पार्ट से अनदर पार्ट तक ट्रांसपोर्ट करता है। Then it transports protein, salts etcetera. Then it transports nitrogenous waste. Body के हर सेल में रेस्पिरेशन के दौरान बाई प्रोडक्ट्स ग्रुप में जो नाइट्रोजनस वेस्ट क्रिएट होते हैं, उन नाइट्रोजनस वेस्ट को ये blood plasma ही अपने आप में डिसॉल्व करके और उसको ट्रांसपोर्ट करके ले जाता है बॉडी के ईच एंड एवरी सेल से कहां तक? किडनीज तक, जहां किडनीज में जाकर नाइट्रोजनस वेस्ट फिल्टर आउट होकर के यूरिन बनती है। यानी कि बॉडी के सेल में, बॉडी के, हमारे बॉडी के, ह्यूमन बॉडी के ईच एंड एवरी सेल में जब रेस्पिरेशन होता है, रेस्पिरेशन के दौरान जो बाई प्रोडक्ट्स रिलीज होते हैं उनमें से एक बाई प्रोडक्ट कार्बन डाइऑक्साइड होता है। उस कार्बन डाइऑक्साइड को RBC ट्रांसपोर्ट करता है बॉडी के एक एक सेल से लेकर के लंग्स तक।
और दूसरा जो बाई प्रोडक्ट रिलीज होता है वो होता है नाइट्रोजनस वेस्ट। उन नाइट्रोजनस वेस्ट को blood plasma कैरी करता है बॉडी के एक एक सेल से लेकर के किडनीज तक, जहां किडनीज में फिल्टर आउट होकर के यूरिन बनती है। Then it transports suspended cells. वही मैंने सबसे पहले यही बात कहा था कि इन सस्पेंडेड RBC, WBC और PLATELETS को यही ट्रांसपोर्ट करता है अपने साथ। अब हम बात करते हैं कि ये तो हो गया blood के जो भी components RBCs, WBCs, PLATELETS और प्लाज्मा, उनका फंक्शन क्या था। Blood एज अ होल और क्या फंक्शन करता है हमारे बॉडी में और क्या काम करता है? इट रेगुलेट बॉडी टेम्परेचर। हमारे बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करना, एडजस्ट करना, क्योंकि हमारे बॉडी के बाहर का जो टेम्परेचर है यानी कि एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है वो हमेशा कांस्टेंट नहीं रहता, वो अकॉर्डिंग टू वेदर और सीजन्स चेंज होता रहता है। कभी टू हॉट, कभी टू कोल्ड, कभी लिटिल हॉट लिटिल कोल्ड, कभी बिल्कुल नॉर्मल। तो बाहर का हमारे आउटसाइड बॉडी का जो टेम्परेचर है वो थ्रू आउट द ईयर कांस्टेंट नहीं रहता, वो चेंज होते रहता है। और कई बार तो एक दिन में ही इन अ डे वो बहुत वेरी करता है, यानी कि किसी भी दिन, एक दिन जो 24 घंटे को तो 24 घंटे का टेम्परेचर, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर एक नहीं होता है, वो कंटिन्यूअसली वेरी होते रहता है। और थ्रू आउट ईयर का भी टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, वेरी होता रहता है। बट हमको सर्वाइव करने के लिए एक नॉर्मल टेम्परेचर चाहिए, हमारे बॉडी के एक नॉर्मल टेम्परेचर मेंटेन रहेगा तभी हम सर्वाइव करेंगे, तभी हम जिंदा रहेंगे, अदरवाइज हम जिंदा नहीं रह सकते। तो हमको सर्वाइव करने के लिए, जिंदा रहने के लिए कितना टेम्परेचर चाहिए, उस टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम भी blood ही करता है, यानी कि हमारे बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करता है blood. तो आपने देखा कि हमारे बॉडी में blood कितना वाइटल और इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये blood ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम का ही हिस्सा है। ओके, देन इसमें एक चीज और है, वो है lymph. Lymph क्या है? देखिए, आपके घर में जो पाइप की फिटिंग हुई है, पानी के पाइप की जो फिटिंग हुई है, कई बार आपने देखा होगा जहां पर दो पाइप को एक सॉकेट से ज्वाइन किया गया है, तो ज्वाइनिंग के सम टाइप पर कुछ समय के बाद थोड़ा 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 पानी लीक करने लगता है, वाटर लीक करता है। ठीक उसी तरह हमारे बॉडी के अंदर जब दो, arteries या दो veins या एक आर्टरी एक वेन, इनको कनेक्ट करने के लिए जो Capillaries लगी हुई है, उन सभी प्लेसेस पे जहां पर एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स होना है, तो वहां पर वही जो ज्वाइंट है, कनेक्शन है कैपिलरी और आर्टरीज या कैपिलरी और veins का, वहां से लिटिल बिट, कभी-कभी, नॉट ऑलवेज, कभी-कभी little bit minute, very minute quantity में blood लीक आउट करता है।
चूंकि वो फ्लूइड होता है इसीलिए वो हम उसको टिश्यू फ्लूइड कहते हैं, है ना। तो वहां जो लीक होता है वो टिश्यू फ्लूइड है जो कि कलरलेस होता है, उसका कोई कलर नहीं होता है, वो कलरलेस होता है। उसी कलरलेस टिश्यू फ्लूइड को हम कहते हैं लिम्फ। अनदर वर्ड्स हम कहते हैं कि lymph is leakage blood. Leakage blood है, लीकेज फ्लूइड है जो कलरलेस होता है, लीकेज टिश्यू फ्लूइड है जो कलरलेस होता है, उसी लीकेज कलरलेस टिश्यू फ्लूइड को हम कहते हैं लिम्फ। इस लिम्फ में ज्यादा न्यूट्रिएंट्स नहीं होते, वेरी माइन्यूट क्वांटिटी में न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो उतने वाइटल और इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, बट लिस्ट भी नहीं होते हैं। अब ये जो लिम्फ है इनका भी फंक्शन होता है हमारे बॉडी के अंदर। क्या फंक्शन होता है? They carries digested food and absorb fats. वो भी डाइजेस्टेड फूड को, यानी कि न्यूट्रिएंट्स तो है, लिटिल क्वांटिटी में ही है, माइन्यूट क्वांटिटी में ही है, बट है, और वो उसको कैरी करते हैं और एब्जॉर्ब फैट्स को भी कैरी करते हैं। यानी कि धीरे-धीरे ये एक, अ, Capillaries से होते हुए और एक फिर वेन बना लेते हैं, यानी कि फ्लो करते हुए Capillaries क्रिएट होते हैं और वो Capillaries फिर मिल मिल करके एक वेन बना लेते हैं और वो फिर veins आपको इन चीजों को लेकर के किडनीज थ्रू हार्ट लंग्स तक जाती है और ये सर्कुलेशन प्रोसेस में, यानी कि ब्लड सर्कुलेशन जो प्रोसेस हमारे बॉडी के अंदर है, हमारे बॉडी का जो सर्कुलेटरी सिस्टम है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, उसमें ये भी एक वाइटल रोल प्ले करते हैं। तो आज हमने ह्यूमन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम का, ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम का एक हिस्सा blood का पढ़ा जो कि इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। नेक्स्ट क्लास में आपको मैं इसका जो दूसरा मेजर पार्ट है, मेजर जो ऑर्गन है सर्कुलेशन में जिसका, वो है हार्ट। तो अगले क्लास में पहले मैं आपको हार्ट के बारे में कंप्लीट डिटेल पढ़ाऊंगा, फिर उसके अगली क्लास में पूरा का पूरा सर्कुलेटरी और ह्यूमन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के बारे में मैं आपको डिटेल पढ़ाऊंगा और तब आपको बात बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आएगी।